हमारे साथ इस समय मुंबई से प्रसिद्ध डॉक्टर सशांग जोसी जुड रहे हैं। डॉक्टर सशांग जी को कोरोना के इलाज और इस से जुड़ी रिसर्च का बहुत जमिनी अनुभव है। वो इंडियन कॉलेज ऑफ फिजिशन्स के दीन भी रह चुके हैं। आईए ब अभी कुछ दिन पहले ही मुझे आपसे बात करने का अउसर मिला था। आपके विचारों की पष्टा मुझे बहुत अच्छी लगी थी। मुझे लगा देश के सभी नागरिकों को आपके विचार जानने चाहिए। जो बाते सुनने में आती हैं उसी को मैं एक सवाल के जाहूंगा कि आप सेकंड वेव के बारे में लोगों को बताएं। मेडिकली ये कैसे अलग हैं और क्या-क्या सावधानी जरूरी हैं। में और बच्चों में भी थोड़ा दिखाई दे रहा है। उसके जो लक्षण हैं पहले जैसे लक्षण थे साज चड़ना, सुका खासी आना, बुखाराना ये तो सब हैं। पर उसके साथ थोड़ा गंद जाना, स्वाच चला जाना ये भी है। और लोग फुड़े भईब की बिल्कुल जरूरत नहीं है। 80-90 प्रतिशत लोगों में कोई भी लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। ये मिउटेशन जो बोलते हैं घबराने की बात नहीं है। ये मिउटेशन होते रहते हैं। जैसे हम कपड़े बदलते हैं वैसे वाइरस भी अपना रंग बदल रह और इसलिए बिल्कुल डरने की बात नहीं है और ये वेव हम पाल कर देंगे वेव आती जाती है और ये वाइरस आते जाते रहता है तो यही अलग-अलग लक्षण है और मिडिकली हमको सतर करेना चाहिए एक 14 से 21 दिन का ये कोविड का टाइम टेबल है इसमें वैद्य की अस पाशंका है कुछ दवाओं की मांग बहुत जादा है इसलिए मैं चाहता हूं कि कोविड के ट्रिटमेंट के बारे में भी आप लोगों को जरूर बताए है हाँ सर क्लिनिकल ट्रिटमेंट लोग बहुत देरी से चालू करते हैं और अपने आप बीमारी से दब जाएंगी य अगर सरकारी दीव हुई सूचना का पालन करे तो यह कठनाई का सामना नहीं आता है तो कोविड में जो ट्रिटमेंट क्लिनिकल प्रोटोकॉल है उसमें तीन प्रकार की तीवरता है हलका या माइल्ड कोविड मध्यम या मॉडरेट कोविड और तीवर कोविड जो सीवियर कोविड बोलते है इसके लिए है तो जो हलका कोविड है उसके लिए तो हम oxygen का monitoring करते है पल्स का monitoring करते है उखार का monitoring करते है उखार बढ़ जाता है तो कभी कभी paracetamol जैसी दवाई का इस्तमाल करते है और अपने डॉक्टर से ये जान बचा सकती है जो inhalers दे सकते हम टैबलेट दे सकते हम और उसके साथ ही प्राणवायू जो oxygen हो देना पड़ता है और इसके लिए छोटे-छोटे इलाज है लेकिन अकसर क्या हो रहा है कि एक नई experimental दवाई है जिसका नाम है Remdesivir ये दवाई से एक चीज़ जरूर होती है कि अस्पताल में 2-3 दिन कम रहना पड़ता है और clinical recovery में थोड़ी से उसकी एड होती है ये भी दवाई कम काम करती है जब पहले 9-10 दिन में दी जाती है और ये पाच ही दिन गिनी पड़ती है तो ये लोग जो धोड़ रहे Remdesivir की पीछे ये बिलकुल दोड़ना नहीं चाहिए ये दवाई की थोड़ा काम है जिनको oxygen लगता है प्राणवाई oxygen लगता है जो हस्पताल में भरती होते है और डॉक्टर जब बताते तब ही लेना चाहिए तो ये बहुत जरूरी है सब लोगों को समझना हम प्राणायम करेंगे हमारे शरीर के जो लंग से उसको थोड़ा expand करेंगे और जो हमारी खून पतली करने वाली जी injection आती है जिसको हम ही पैरिन मोलते है ये चोटी-चोटी दवाईय देंगे तो 98% लोग सर ठीक हो जाते है तो positive रहना बहुत जरूरी है treatment protocol वईदे के सिल्ले से लेना बहुत जरूरी है और ये जो मंगी-मंगी दवाई है उ योग्य लोगों में ही देनी चाहिए तो इसके लिए बहुत भ्रह्म पैदा हो है और इसलिए ये सपश्टिकरन देना चाहता हूं सर कि अपने पास world की सबसे best treatment available है आप देखेंगे कि भारत में सबसे अच्छा recovery rate है आप यदि compare करेंगे ये यूरोप के लिए अमेरिके वह ही से भी हमारे हां के treatment protocol से मरीज ठीक हो रहे है सर डॉक्टर सेशांग आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर सेशांग ने जो जानकरिया हमें दी वो बहुत जरूरी है और हम सब के काम आएगी